नमस्कार। आखिर भारतीय जनता पार्टी ने तीनों प्रदेशों में अपने नए मुख्यमंत्रियों के नाम की घोषणा कर दी। इन नए नामों के साथ जातिगत समीकरणों को भी साधने की पूरी कोशिश की गई है। जहां छत्तीसगढ़ में एक आदिवासी को मुख्यमंत्री बनाया गया, वहीं मध्य प्रदेश में ओबीसी समाज के यादव समाज के व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाया गया और आज राजस्थान में सवर्ण समाज भजन लाल शर्मा जी को मुख्यमंत्री बनाया गया है। भजन लाल पहली बार विधायक बने और उसके साथ वह सीधे मुख्यमंत्री बन गए। इसमें जो आम कार्यकर्ता है उसमें ये संदेश जाता है कि कोई भी व्यक्ति एक आम कार्यकर्ता एक आम कार्यकर्ता भी भारतीय जनता पार्टी में सीएम तक बन सकता है। इससे भारत की बीजेपी के जो कार्यकर्ता हैं उनमें एक नया उत्साह आएगा और एक नई ताकत, नई शक्ति के साथ सब लोग काम करेंगे। 2024 के चुनाव में ये नरेंद्र मोदी के लिए तीन इक्के साबित होने वाले हैं। आगे ये कैसा काम करेंगे वो एक बात का सवाल है, लेकिन अभी 2024 की हम बात करें तो ये जिस हिसाब से जातिगत समीकरण बनाए गए हैं उसको साधा गया है तो उसमें बीजेपी को सीधा फ़ायदा होने वाला है। जहां यादव की बात करें तो उत्तर प्रदेश और बिहार में पूरा इसका फ़ायदा मिलेगा और छत्तीसगढ़ के सीएम की अगर हम बात करें तो एक आदिवासी आए हैं जो कर्नाटक, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड ऐसे राज्यों में जहां आदिवासी लोग हैं जिनकी संख्या ज़्यादा है, वहां पर बीजेपी इनसे प्रचार कराएगी और इनका पूरा फ़ायदा उठाएगी। Mohan Yadav जो हैं जब बिहार में जाएंगे, जब उत्तर प्रदेश में जाएंगे कि वो जब उनको लोग देखेंगे कि Mohan Yadav हैं तो जो बीजेपी का जो नज़र है वो यादव वोट पर है, उससे जो वहाँ का जो यादव वोट है वो बीजेपी की ओर आकर्षित होगा। तो बीजेपी की नज़र बिहार की 40 सीटें और मध्य प्रदेश की 80 सीटों पर है। वहीं दूसरी ओर हम बात करें तो इसी के साथ vasundhara raje का जो युग था वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। vasundhara raje का अगर हम खात्मे की बात करें तो ये अपनी ही वजह से ही ये इनकी ऐसी नौबत आई है, क्योंकि सीएम बनने के बाद इन्होंने कभी ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे पार्टी को कोई फ़ायदा हो, ऐसा लोगों के बीच में मतलब पार्टी की कोई अच्छी छवि हो। जब भी ये हारी हैं एक नकारात्मक छवि ही इनकी बनी, जिसकी वजह से आज पार्टी को मजबूरन इनको सत्ता से बेदखल करना पड़ा। एक बार पहले भी इनको हटाने की कोशिश की गई थी, लेकिन पहले जो युग था, जो मतलब भारतीय जनता पार्टी थी, आडवाणी और अटल जी के जो समय था उस समय भी इन्होंने ऐसे तेवर दिखाए थे, लेकिन ये भूल गई थी इस समय narendra modi केंद्र में बैठे हुए हैं और वो व्यक्ति किसी से झुकने वाला नहीं है। इसी का ही नतीजा है कि आज इनके जो तेवर हैं ठंडे पड़े हैं और आज इनको शांति से इनकी विदाई कर दी गई है।
और रहा शिवराज सिंह का अगर हटाने की हम बात करें तो शिवराज सिंह को मात्र इसलिए हटाया गया है क्योंकि पंद्रह बीस साल से वो लगातार सत्ता में थे और एक नए चेहरे को एक ताकि युवा उनसे नए जुड़ें, उस हिसाब से इनको Mohan Yadav को सीएम बनाया गया है, एक नए चेहरे को सीएम बनाया गया है। और लोगों में थोड़ा सा एक बोर हो गए थे, उनको मतलब एक नकारात्मक एंटी इनकम्बेंसी नहीं थी, लेकिन लोगों में एक था कि ये बोर हो गए, एक नया चेहरा होना चाहिए, मात्र उसकी वजह से हटाया गया है। इनका जो अनुभव है पार्टी इनका अवश्य लेगी, मुझे लगता है कि संगठन में हो सकता है या फिर केंद्र में इनको मंत्री बनाया जाए। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने मात्र, क्योंकि रमन सिंह ने पाँच साल से, मतलब वो भी पंद्रह साल से सत्ता में थे और पिछले पाँच साल से उन्होंने ऐसा कुछ विपक्ष में रह के कोई ऐसा काम नहीं किया था, वो तो बीजेपी जीत गई नरेंद्र मोदी के चेहरे पर। तो बीजेपी आला कमान को ही निर्णय लेना था कि क्या करना है, इसलिए। और दूसरा है कि वहाँ पे आदिवासी को इसलिए बनाया गया है ताकि जो आप आसपास के जो सीट्स हैं वो उनको अपने कब्जे में ले सके और पार्टी को फ़ायदा मिल सके।